राम राम जी सारे ना, होपफुली सारे ठीक ठाक हो गए। तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे हैं जिनका मेरिट लिस्ट में नाम ना आया, यानी कि जो पहली मेरिट लिस्ट है उसमें नाम नहीं आया जो एमडीयू की लगी है, ठीक है। कल college की लगेगी तो बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे भी होंगे जिनका college वाली मेरिट लिस्ट में भी नाम नहीं आएगा, ठीक है। वैसे मैं ये मत बोलना कि भाई हाँ, तो कई स्टूडेंट है कम परसेंटेज की वजह से उनका नाम मतलब मेरिट लिस्ट में नहीं आ पाता है, तो उनका एडमिशन होने से रह जाता है, ठीक है। तो उसके बाद तो वो मतलब इस होप में बैठ जाते हैं कि वो कि भाई हाँ जब सेकंड मेरिट लिस्ट आएगी तो उसमें हमारा नाम आ जाएगा। लेकिन क्या होता है सेकंड मेरिट लिस्ट में या तो उसकी कैटेगरी की सीट फुल हो जाती है या फिर जो उसकी परसेंटेज है उससे कुछ ज़्यादा परसेंटेज वाले लड़के होते हैं वो उसकी जगह पर एडमिशन ले लेते हैं, यानी कि वो बच्चा जिसके भी कम परसेंटेज है वो बिना एडमिशन के रह जाता है और उसका एक साल खराब हो जाता है, ठीक है। तो उसी के लिए मतलब एक मतलब लास्ट चांस होता है ये, जैसे मतलब Open Counseling या फिर Physical Counseling, ये दोनों एक ही चीज़ है। कहीं मतलब डाउट में रहो कि ये क्या है, ठीक है। अब मैं बता दूं कि Open Counseling और Physical Counseling जो है इसका फ़ायदा क्या होता है, इसके लिए कैसे अप्लाई होता है। जब आपकी दोनों मेरिट लिस्ट लग जाती है उसके बाद बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो आपके जिस college में उसने फॉर्म अप्लाई किया उसमें एडमिशन नहीं लेते, ठीक है। तो उसकी सीट तो खाली रह गई, ठीक है। तो उस सीट को क्या करते हैं वो Open Counseling में डाल देते हैं, यानी कि वैकेंट सीट में। जब दूसरी लिस्ट लगती है तो उसमें देखते हैं कि टोटली सारे स्टूडेंट एडमिशन नहीं लेते हैं तो उसमें से भी कुछ सीटें बच जाती है, तो वो टोटल की टोटल सीटें वो मतलब Physical Counseling के लिए वैकेंट रख देते हैं। जब दोनों मेरिट लिस्ट के पहली और दूसरी के एडमिशन हो जाते हैं तो उसके बाद जो Open Counseling है वो करवाई जाती है। Open Counseling या फिर Physical Counseling में क्या होता है कि आपको वहाँ पे जाके, अब की बार ऑनलाइन कर रखा, पहले ऑफलाइन होता था, ठीक है। अब की बार पोर्टल खुलेगा दोबारा से, ठीक है, वो चाहे college का हो या फिर आपका यूनिवर्सिटी का हो, ठीक है, उसका अलग से पोर्टल खुलेगा, दोबारा से पोर्टल रीओपन होगा, उसमें आपको दोबारा से फॉर्म अप्लाई करना है, ठीक है, Open Counseling के लिए। उसमें आपको पहले ये बता देंगे कि इस कोर्स में इतनी सीट है, इस कोर्स में इतनी सीट बची हुई है, तो जिस कोर्स में भी मतलब ज़्यादा सीटें हैं, ठीक है, या फिर जिस कोर्स में कम कंपटीशन है तो आपको वही कोर्स चूज करना है, ठीक है। सब्जेक्ट वगैरह कोई दिक्कत नहीं है, सब्जेक्ट आप कोई भी चूज कर सकते हो, सब्जेक्ट बाद में चेंज करवाए जा सकते हैं, ठीक है, तो आपको वहां पर चूज करना, ठीक है। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछेंगे कि इसकी मतलब आखिरी तारीख क्या है Open Counseling की, कैसे होगी इसकी फीस के बारे में। तो मैं इसकी आखिरी तारीख बता दूं, जो आपकी एमडीयू यूनिवर्सिटी की Open Counseling है वो होगी 20 तारीख को, यानी कि 20 सितंबर को, ठीक है। और आपकी जो कॉलेजेस की Open Counseling है वो होगी 22 सितंबर को। 22 सितंबर को आप इसके मतलब ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो पोर्टल पे, पोर्टल रीओपन हो जाएगा। उसके बाद शाम तक या फिर अगले दिन आपकी मतलब लिस्ट लग जाएगी। उस लिस्ट लगने के तुरंत बाद आपको फीस सबमिट करवानी पड़ेगी, वो फीस आपकी ऑनलाइन सबमिट होगी। वो कैसे होगी, अगर आपको एमडीयू यूनिवर्सिटी का अगर आपको Open Counseling में आपका नाम आ गया तो आप student dot M D U dot A C dot in इस पोर्टल पे जाके आप अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड जो आपकी डेट ऑफ बर्थ होता है उसके साथ रजिस्ट्रेशन करके पेमेंट कर सकते हो, वहाँ से आप पेमेंट कटवा सकते हैं। और जब आपकी पेमेंट हो जाएगी तो समझ लो आपका एडमिशन हो गया, ठीक है। और जो और जो स्टूडेंट हैं कि जो मतलब college के स्टूडेंट है, college वाली Open Counseling में जिन्होंने एड, मतलब एडमिशन लिया या ट्राई किया है, उनका अगर Open Counseling में नाम आ जाता है तो वो क्या करेंगे, वो आप अपनी जो फीस है वो ऑनलाइन सबमिट करवा देंगे। कहाँ पर करवाएंगे, वो DHE की वेबसाइट पे ही आपकी जो फीस है वो सबमिट होगी, ठीक है। वो आपकी स्टूडेंट जो DHE का स्टूडेंट पोर्टल है वहाँ पे जाके आपको सेम वही प्रोसीजर रहेगा आपका, आपको मतलब DHE वेबसाइट पे जाओगे वही फीस पेमेंट का ऑप्शन मिलेगा आपको, लॉगिन करोगे जब अपनी रजिस्ट्रेशन नंबर से तो वहाँ पर आपको फीस कटवानी है। तो ये तो बता दिया मैंने Open Counseling के बारे में कि क्या होती है, कैसे इसके लिए अप्लाई करते हैं। अगर इसके अलावा अगर और कोई भी डाउट है तो आप Comment कर सकते हैं, ठीक है। तो आपके Comment का मतलब रिप्लाई जरूर देंगे, थोड़ा बहुत लेट हो जाए यार, ये तो है ना कि सारा दिन मैं भी फ़ोन हाथ में लिए रखूँ, ठीक है। तो होपफुली वीडियो ठीक ठाक लगी होगी और समझ में आ गई होगी कि Open Counseling होती क्या है, ये फ़ायदा किसके लिए है, ठीक है। तो वीडियो ने Share कर दियो जिन स्टूडेंट का पहली या दूसरी लिस्ट में नाम नहीं आता है, ठीक है, उनके लिए ज़्यादा से ज़्यादा फायदेमंद रहेगी ये वीडियो, ताकि भाई उनका एडमिशन हो जाए और उनका एक साल ख़राब ना हो, ठीक है। तो वो Open Counseling में ट्राई कर सकते हैं अगर किसी का दोनों लिस्टों में नाम ना आए। बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे थे जो कि होप छोड़ चुके थे कि भाई हमारा एडमिशन नहीं होगा, लेकिन Open Counseling मतलब उनके लिए एक रामबाण तरीका होता है एडमिशन लेने का। अगर वहाँ पर उनका लक काम कर जाता है और उनका एडमिशन हो जाता है, उनका एक साल बच जाता है, ठीक है। तो मिलते हैं जल्दी ही नई वीडियो लेके, तो तब तक के लिए राम राम।